अभी मानसून सत्र को खत्म हुए एक महीना भी पूरा नहीं हुआ कि सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक लोकसभा और राज्यसभा का विशेष सत्र बुलाया है। मोदी सरकार ने पूर्व राष्ट्रपति ram nath kovind की अध्यक्षता में One Nation One Election पर कमेटी बनाई। कमेटी में कौन-कौन सदस्य होगा, इसका नोटिफिकेशन जल्द ही जारी होगा। ये कदम सरकार के 18 से 22 सितंबर के बीच संसद का विशेष सत्र बुलाए जाने के एक दिन बाद आया है, जिसका एजेंडा गुप्त रखा गया है। बीते कुछ सालों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकसभा और राज्यसभा चुनावों को साथ कराने की वकालत करते आए हैं। इस बिल के समर्थन के पीछे सबसे बड़ा तर्क यही दिया जा रहा है कि इससे चुनाव में खर्च होने वाले करोड़ों रुपए बचाए जा सकते हैं। अब इस पर विचार करने के लिए ram nath kovind को जिम्मेदारी सौंपे जाने का निर्णय चुनावी दृष्टिकोण से मेजबान के रूप में सरकार की गंभीरता को दिखाता है। नवंबर दिसंबर में पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं और इसके बाद अगले साल ही मई जून में लोकसभा चुनाव होंगे। वहीं one nation one election committee के बारे में प्रतिक्रिया देते हुए शिवसेना उद्धव गुट के अनिल देसाई ने कहा कि मुझे मीडिया के माध्यम से जानकारी मिल रही है, इस तरह की बातें फैलाना ठीक नहीं है। पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, सरकार को ये देखना चाहिए कि देश के लोग क्या चाहते हैं, उनके मत को भी ध्यान में रखना चाहिए। वहीं इस मामले पर स्वामी प्रसाद मौर्य का बयान भी सामने आया है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस कदम को संविधान विरोधी बताया और लोकतंत्र को बचाने के लिए सभी के एकजुट होने का आह्वान किया है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर लिखा, One Nation One Election का निर्णय संविधान विरोधी है। लोकतंत्र की हत्या पर राजतंत्र की स्थापना का सरकार कुत्सित प्रयास है। सरकार के इस निर्णय की घोर भर्त्सना करता हूं। लोकतंत्र को बचाने के लिए सभी को एकजुट होना चाहिए। गफलत में रहोगे तो संविधान बदल देंगे। वहीं सपा की तरफ से भी इस मामले पर प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है। सपा प्रवक्ता फखरुल हसन का One Nation One Election पर क्या कहना है, आप भी सुनिए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का देश के संविधान और लोकतंत्र में विश्वास नहीं। One nation one election Bharat के लोकतंत्र में संभव नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का One Nation One Election में छुपा हुआ एजेंडा है। वो भारत के जितने भी क्षेत्रीय दल हैं उनको समाप्त कर देना चाहती है। वो चाहती है कि देश में केवल दो ही राजनीतिक दल रहे, उनके नेतृत्व में ही चुनाव लड़ा जा सके। इसलिए भारतीय जनता पार्टी देश के संविधान और लोकतंत्र में बदलाव करना चाहती है। समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के इस मंसूबे को।
एक रिपोर्ट के मुताबिक अलग-अलग चुनावों से देश के संसाधनों और धन की बर्बादी होती है। आयोग ने अपनी रिपोर्ट में माना कि मौजूदा नियमों के मुताबिक एक साथ चुनाव संभव नहीं है, इसलिए संविधान में कुछ अलग संशोधन की जरूरत है। इसी आयोग के रिपोर्ट के मुताबिक संविधान में कम से कम पांच संशोधन करने होंगे। आपको बता दें कि सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक लोकसभा और राज्यसभा का विशेष सत्र बुलाया है, जिसमें पांच बैठकें होंगी। कहा जा रहा है कि सरकार समान नागरिक संहिता यानी यूसीसी और महिला आरक्षण बिल भी पेश कर सकती है, लेकिन जिस तरह विपक्ष इसका विरोध कर रहा है, इससे तो ये साफ है कि One Nation One Election से विपक्ष को कहीं ना कहीं डर लग रहा है और कहीं ना कहीं सीधा फायदा भाजपा को होता दिख रहा है। फायदा हो या नुकसान, ये तो समय ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, आप देखते रहिए AajKiKhabar।